दोस्तों नमस्कार, आपका YASHMAA STUDY POINT में स्वागत है। आज हम उसी क्रम में maulik adhikar के क्रम में तीसरा वीडियो लेके आए हैं। कुछ प्रश्न उत्तर मुख्य हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी को जाना जरूरी है। हम्म, आइए चलते हैं। पहला क्वेश्चन, <clears throat> Bharat में रह, रहने वाला ब्रिटिश नागरिक दावा नहीं कर सकता है। ठीक, अब क्वेश्चन इसी फॉर्म में आएंगे, वैसे नहीं आते कि किस anuchchhed में क्या दिया गया है, उसके अंदर सबका पूछता है। वनडे हो, SSC हो, आईएएस हो, पीसीएस, सभी में ही। ठीक है, तो क्या है, पढ़िए क्वेश्चन। हाँ आइए देखते हैं। इसका आंसर होगा व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता के अधिकार का। ठीक, आइए इसका क्वेश्चन पढ़ते हैं, व्याख्या पढ़ते हैं। भारत में रहने वाला ब्रिटिश नागरिक व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता का अधिकार <clears throat> anuchchhed उन्नीस एक छः का दावा नहीं कर सकता है, क्योंकि यह अधिकार केवल भारत के नागरिकों को प्राप्त है। ज्ञातव्य है कि anuchchhed उन्नीस वाक्य स्वतंत्रता आदि विषयक कुछ अधिकार का संरक्षण का अधिकार केवल भारतीय नागरिकों को नागरिकों को प्राप्त है। ठीक है, आगे आइए। निम्नांकित में से किन्हें सर्वोच्च न्यायालय ने maulik adhikar के रूप में मान्यता दी है? किन्हें दी है? आवास का अधिकार, हाँ बिल्कुल है। विदेश यात्रा का अधिकार बिल्कुल है। और तीसरा क्या, समान कार्य के लिए समान वेतन का अधिकार नहीं। ये क्या है? ये नीति निर्धारक तत्व में दिया गया है। ठीक, डायरेक्टिव प्रिंसिपल से दिया गया है। हम्म, कुछ वादों में माना भी गया है, लेकिन <clears throat> ठीक है, डिटेल आप पढ़ लीजिए और आपको क्लियर हो जाएगा जो वाद का निर्णय है। ठीक, अगला क्वेश्चन आइए। निम्नलिखित वाक्य वक्तव्यों पर ध्यान दीजिए। क्या पूछ रहा है? किसी को राष्ट्रगीत गाने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है क्योंकि, ठीक है, अब आप बताना है क्यों नहीं किया जा सकता है, इसमें सही कौन कौन से हैं। हम्म, तो आइए देखें, इसमें इससे वाक स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लंघन होता होगा, बिल्कुल होगा। इससे अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लंघन होगा, बिल्कुल होगा। राष्ट्रगीत गाने के लिए किसी को बाध्य करने वाला कोई विधिक उपबंध नहीं है। हाँ, कौन से? तीनों सही हैं। ठीक है, देखिए ये डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, आप इसको पूरा पढ़ लीजिए और चीज़ें विजय इमैनुअल बनाम केरल राज्य का वाद हुआ था जिसमें उसने इस चीज़ें मानी थी। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है? ठीक, कौन सा नहीं प्राप्त है? अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, उन्नीस के जो भी अधिकार हैं वो विदेशियों को नहीं प्राप्त हैं। ठीक है, केवल प्राप्त हैं भारतीयों को। देखिए इसमें नीचे दिया भी है डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, भारत के कुछ मूल अधिकार नागरिकों और विदेशियों दोनों को समान रूप से प्राप्त हैं, जो इस पर कौन से याद रखिए कि दोनों को प्राप्त हैं। विधि के समक्ष क्षमता anuchchhed चौदह, अपराधियों के लिए दोष सिद्धि का संबंध में संरक्षण anuchchhed बीस, प्राण दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण इक्कीस, शिक्षा का अधिकार इक्कीस का, शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस और चौबीस, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस। ये सारे जो है दोनों को प्राप्त हैं, ठीक है, और बाकी के केवल भारतीयों को प्राप्त हैं। तो याद है रखिए, इंपॉर्टेंट है। अगला है, भारत के संविधान का कौन सा anuchchhed कानून के समक्ष समता का समानता का से संबंधित है? कौन से? चौदह, ये तो पहले पढ़ चुके हैं, ठीक। अगला क्वेश्चन आइए, निम्नांकित अधिकारों में से कौन सा अधिकार भारत के सभी व्यक्तियों को उपलब्ध है? नहीं है। किसको? मतलब भारत के सभी व्यक्ति, मतलब जो भारतीय है और जो भारतीय नहीं है, सभी को नहीं है। कौन से है? देखिए, विधि के समक्ष समता, ठीक, सभी को। बताना कौन सा नहीं है। भेदभाव के विरुद्ध अधिकार, हाँ नहीं है। देश भर में स्वतंत्र भ्रमण की स्वतंत्रता नहीं है, ठीक है। और चुनाव लड़ने का अधिकार, ठीक है, विदेशियों को नहीं है। हम्म, अगला, भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार गैर नागरिकों को उपलब्ध है? ठीक है, कौन सा है? पढ़िए। हाँ, आइए देखते हैं। संवैधानिक निराकरण का अधिकार किसको है? गैर नागरिकों को भी उपलब्ध है, ठीक है, सभी को उपलब्ध है। हम्म, नागरिकों और गैर नागरिकों दोनों को उपलब्ध है, ठीक है। देखिए दिया भी है, भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त संवैधानिक निराकरण का या संवैधानिक उपचारों का अधिकार anuchchhed बत्तीस गैर नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकारों का संदर्भ में उपलब्ध है। अन्य तीनों अधिकार केवल भारतीय देश के नागरिकों को उपलब्ध है, ठीक है। अगला ये क्वेश्चन क्या है? भारतीय संविधान के प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद शब्द को निम्नलिखित में से किस anuchchhed अनुच्छेदों के साथ मिलाकर पढ़ने पर सर्वोच्च न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार परिभाषित करने की शक्ति प्राप्त हुई? किससे है? वैसे चौदह और सोलह मिला के पढ़ने से, ठीक है। याद रखिए क्वेश्चन आता है, कई बार आया भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आते हैं, संविधान के किन अनुच्छेदों के अनुसार ओबीसी अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण के प्रावधान किए गए हैं? बताइए। anuchchhed पंद्रह चार और सोलह चार में, ठीक है, साफ साफ लिखा हुआ है, हम्म, आरक्षण के प्रावधान किए गए हैं, ठीक। अगला ये, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा एक लोक सेवक लोक नियोजन के विषय में भारत के सभी नागरिकों को अवसर की समानता की प्रत्याभूति प्रदान करता है? कौन सा है? anuchchhed सोलह एक और सोलह दो, ठीक है, इंपॉर्टेंट ये भी है, दो तीन बार दिमाग से गुजार जाइए तो गलत नहीं होगा। वन डे के लिए तो भी आता है, SSC में भी आता है। क्वेश्चन ऐसे ही आते हैं, वैसे क्वेश्चन नहीं आते कि समता का अधिकार किसमें है या अस्पृश्यता का अंत किस उससे किया गया है, anuchchhed से किया गया। तो अब बहुत सिंपल क्वेश्चन है, तो अब आपको भी डीप नॉलेज लेनी होगी। भारतीय संविधान मान्यता देता है, किसको देता है? धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों को, हाँ बिल्कुल ठीक है। anuchchhed तीस में बताता है कि भाषा या धर्म पर आधारित सभी अल्पसंख्यक वर्गों को अपनी रुचि की शिक्षा संस्थाओं की स्थापना एवं प्रशासन का अधिकार दिया गया है, ठीक। अगला क्वेश्चन आइए, छः से चौदह वर्ष की आयु के बीच के सभी वर्गों बच्चों को शिक्षा का अधिकार है, ये क्या है? मूल अधिकार है। किसमें? anuchchhed इक्कीस का में। इसका आधिक संशोधन कब हुआ था? एट्टी सिक्स संशोधन हुआ था, दो हज़ार दो में हुआ था, जिसमें रखा गया, ठीक है। और इसी के साथ ही मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य भी जोड़ा गया था, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा। हम्म।
डिटेल पढ़ लीजिए, बहुत सिंपल डिटेल है, सीधा सीधा, बहुत आसान क्वेश्चन है, इस सबको पता होना चाहिए। भारतीय Savindhan के संशोधन करके शिक्षा का अधिकार कब जोड़ा गया? ठीक, ये क्वेश्चन बहुत आता है, याद रखिए एक अप्रैल 2010 को। ठीक, कब जोड़ा गया? एक अप्रैल 2010 से लागू हुआ था। ठीक है, अधिनियम कौन सा था? 2009 का अधिनियम, 2002 में संशोधन हुआ था, छियासीवां अधिनियम था 2009 का। हम्म, कंफ्यूज ना होइएगा। संशोधन कब हुआ था? 2002 में। ठीक है, और शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 पास हुआ था, उसके तहत एक अप्रैल 2010 से लागू हुआ था। ठीक है, ध्यान रखिए, कंफ्यूजन ना करिएगा कि क्वेश्चन गलत कर दीजिए। निम्नलिखित में कौन सा एक अधिकार राष्ट्रीय आपात का आपातकाल तक में भी समाप्त या समाप्त सीमित नहीं किया जा सकता है? ठीक, बहुत ही बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, तो आप इसको तो बैठा लीजिए दिमाग में। व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा जीन, जीवन का अधिकार या जीने का अधिकार। ठीक है, हम्म, तो ये जो है इक्कीस में है, तो इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, डिटेल पढ़ लीजिए, आपको और आसानी होगी समझने में। ठीक, आइए अगला क्वेश्चन। भारतीय Savindhan anuchchhed पच्चीस में प्रयुक्त हिंदू शब्द किससे सम्मिलित नहीं करता है? किससे? पारसियों को। मतलब हिं, देखो हिंदू शब्द में कौन कौन से लिए गए हैं ये भी दिया गया है, कौन कौन से दिए गए हैं अंतर्गत बौद्ध, जैन, सिख, हिंदू तो है ही है, बौद्ध, जैन, सिख शामिल है, पारसी नहीं है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन आइए, भारत के किस धार्मिक संप्रदाय समुदाय को यदि राष्ट्रीय स्तर पर अल्पसंख्यक वर्ग का दर्जा दिया जाता है तो वह किस या किन विशेष लाभ लाभों का हकदार हो जाता है? ठीक है, अगर किसी धार्मिक संस्था या संप्रदाय को दिया जाता है तो उसको लाभ कौन से मिलेंगे? आइए, यह संप्रदाय समुदाय विशेष शैक्षणिक संस्थानों की स्थापना और संचालन कर सकता है। हम्म, बताना है इनमें से कौन सही है। ठीक, यह संप्रदाय समुदाय विशेष शैक्षणिक संस्थानों की स्थापना और संचालन कर सकता है। ठीक, बिल्कुल सही कर सकता है। भारत के राष्ट्रपति स्वयं इस संप्रदाय समुदाय को एक प्रतिनिधि को लोकसभा में मनोनीत करते हैं, बिल्कुल गलत नहीं करते हैं। यह संप्रदाय समुदाय प्रधानमंत्री के पंद्रह पॉइंट कार्यक्रम के लाभ प्राप्त कर सकता है, हाँ बिल्कुल कर सकता है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, संप्रदाय को बहुत सी चीज़ें दी गई हैं, क्वेश्चन ऐसे बनेंगे आप, हम्म, तो उसके हिसाब से आप हम्म, आगे आइए। हम्म, अगला क्वेश्चन। ठीक है, किसी अपराध के अभियुक्त को स्वयं अपने विरुद्ध गवाह बनने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। ठीक, किसके anuchchhed के तहत है? भारतीय Savindhan में कब कहाँ दिया गया है? anuchchhed बीस तीन में दिया गया है। ठीक है, बीस तीन में तीन बातें दी गई हैं, तीनों बातें पढ़ लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ लीजिए। भारतीय Savindhan का कौन सा anuchchhed दोष सिद्ध के संबंध में अभियुक्तों को दोहरे दंड या स्व अभिशमन से संरक्षण प्रदान करता है? हम्म, कौन है?
anuchchhed बीस, ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। हम्म, बीस दो और बीस तीन में क्या क्या दिया गया है, देखो डिटेल्स पढ़ लीजिए, क्लियर हो जाएगा। बीस एक में भी इंपॉर्टेंट चीज़ दी गई है, ठीक है। अगला आइए, निम्नलिखित में से किस एक प्रलेख को किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता का महानतम रक्षक माना गया? किसको? बंदी प्रत्यक्षीकरण को, मतलब कि चौबीस घंटे के अंदर आपको जो है प्रेजेंट करना है। देखो बत्तीस में पांच बातें दी गई, पांचों बातें याद रखिए। बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध और उत्प्रेषण और अधिकार परीक्षा, ठीक है, ये पांचों चीज़ याद रखिए। ये भी पूछता है कि इनमें से कौन सा नहीं है, ऐसे ऑप्शन दे देगा। हम्म। मूल अधिकारों से संबंधित निम्नलिखित निर्णयों का सही क्रम, सही कालानुक्रम चुनिए। क्या है? मूल अधिकार पर जिस पे विवाद कब हुआ, ठीक है, ये सारे केस इंपॉर्टेंट हैं, चारों याद रखिए किसमें क्या दिया गया है। हम्म, तो आइए इनका देखने क्रम। ए के गोपाल बनाम मद्रास राज्य उन्नीस सौ पचास में हुआ था। गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। केशव भारती बनाम केरल राज्य उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था। मिनरवा मिल्स बनाम भारत संघ उन्नीस सौ अस्सी में हुआ था, ठीक है। सन याद रखिए, आपका बाकी चीज़ें अपने आप हो जाएंगी। किसी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से अधिक अभियोजित और दंडित नहीं किया जाएगा। किस anuchchhed दिया गया है? anuchchhed बीस, ठीक। भारतीय Savindhan को किस anuchchhed में विधि की सम्यक प्रक्रिया के सिद्धांत को शामिल किया गया है? ठीक है, किसमें क्या है? इक्कीस में। विधि की सम्यक प्रक्रिया मतलब क्या कहता है कि इस विधि द्वारा विहित प्रक्रिया पदावली को उसी अर्थ में प्रयुक्त किया गया है जिस अर्थ में अमेरिकन Savindhan में सम्यक विधि प्रक्रिया, ठीक है, याद रखिएगा। बंदी बनाए गए व्यक्ति को मौलिक अधिकारों की रक्षा किस anuchchhed से प्रदत्त होती है? किससे होती है? anuchchhed बाईस से। बाईस क्या कहता है? कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण प्रदान किया गया है। किसी व्यक्ति को जो गिरफ्तार किया गया है ऐसी गिरफ्तारी के कारण कारणों से यथाशीघ्र अवगत कराए बिना अभिरक्षा में विरुद्ध नहीं रखा जाएगा, ठीक है, अभिरक्षा के विरुद्ध नहीं रखा जाएगा या अपनी रुचि के विधि व्यवसायी से परामर्श करने और प्रतिरक्षा कराने के अधिकार से वंचित नहीं रखा जाएगा, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन, बंदी प्रत्यक्षीकरण अधिनियम के अंतर्गत एक व्यक्ति बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया जा सकता है कब तक? तीन माह। ये बॉर्डर क्वेश्चन है, बहुत बार आया है, रिपीट बहुत बार हुआ है क्वेश्चन, तो इसको बहुत अच्छे से याद रखिएगा। तीन माह है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होइएगा, तीन माह है। हम्म, अगला क्वेश्चन, बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद में पारित किया गया था कब? 1976 में, ठीक है। तो अध्यादेश पच्चीस अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर को जारी किया गया था, इसी तिथि से प्रभावी हुआ था, ध्यान रखिएगा। इसका स्थान बाद में बंधुआ मजदूरी प्रथा उन्मूलन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर ने ले लिया, ठीक है। आगे आइए, जोखिम भरे उद्योगों में बाल श्रम का उपयोग निषिद्ध किया गया है, ठीक, कब किया गया है? देखो इसमें <clears throat> दिया है कैसे, भारत में Savindhan द्वारा, हाँ बिल्कुल, दस दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय द्वारा, बिल्कुल, संयुक्त राष्ट्र के चार्टर, हाँ तीनों द्वारा किया गया, ठीक है, सभी हो जाएंगे। हम्म, बिल्कुल सही है सारे आंसर। तो ये ऐसे क्वेश्चन आएंगे, ऐसे क्वेश्चन आते ही हैं। अगला क्वेश्चन, पूर्ति की जो स्थान है बिना कर्तव्य के उसी प्रकार है जैसे मनुष्य बिना परछाई के। क्या ठीक, अधिकार ध्यान रखिएगा क्या होगा इसमें, अधिकार, अधिकार बिना कर्तव्य के उसी प्रकार है जैसे बिना, जैसे मनुष्य बिना परछाई के। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार और कर्तव्यों के बीच सही संबंध है? कौन है? अधिकार कर्तव्य के साथ सहसंबंधित है। ठीक, हाँ बिल्कुल ठीक, सही आंसर है। ऐसे क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। आप इनको एक दो बार <clears throat> पढ़ जाइए, रिवीजन कर जाइए, जिससे कि जब भी क्वेश्चन आए तो दिमाग से स्लिप ना हो। ठीक है, बहुत धन्यवाद देखने के लिए। लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आपके वीडियो आगे मिलते रहें। ठीक, बहुत बहुत धन्यवाद।